हेलो दोस्तों, मैं kk sir, आज हिंदी व्याकरण की संज्ञा की क्लास, जो हिंदी व्याकरण की रीढ़ माना जाता है, आज उसी की शुरुआत करेंगे। आ, आप लोग के खोपड़ी में हम रख देंगे, खोपड़ी यानी भेजा, भेजा में रख देंगे। आप देखिएगा इसकी, इस क्लास सबको यह होगा कि संज्ञा पढ़ाएंगे, उसके बाद सर्वनाम पढ़ा देंगे, विशेषण पढ़ाएंगे, लगातार आपका हिंदी व्याकरण चलेगा। और इस सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी लाएंगे, आप देखिएगा, पूरे video को देखिएगा। शुरुआत संज्ञा डायरेक्ट आपके खोपड़ी में, संज्ञा यानी नाउन। संज्ञा किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। बच्चे से पढ़ता रहेंगे, noun is a naming word, किसी भी नाम को संज्ञा कहते हैं। तो वही चीज है यहाँ पे, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव के नाम को क्या कहेंगे? संज्ञा कहेंगे। कोई कहेगा कि बउआ संज्ञा की परिभाषा दो तो का दिब, तो इसी तरह बोल दीजिएगा, किसी व्यक्ति, स्थान, भाव, किसी भी नाम को संज्ञा कहते हैं, बस ऐसा ही कह दीजिएगा। किसी भी नाम को क्या कहेंगे? संज्ञा कहते हैं। किसी जाति, द्रव्य, गुण, भाव, व्यक्ति, स्थान और क्रिया आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। अब देखिए जैसे में क्या है, पशु। पशु क्या एक जाति है। पशु में क्या आप जाति कैसे कहिएगा सर, जाति कैसे है? पशु में आ जाएगा घोड़ा, बकरी, कुत्ता, बिल्ली, सब आ गया। तो जाति भर का बोध करा रहा है। आगे पूरा का डिफिनीशन भी लेके चलेंगे, पूरा को क्लियर करेंगे। अब क्या है, सुंदरता गुण है, ये गुण दिखा रहा है, उसके भाव को दिखा रहा है। व्यवस्था, मोहन व्यक्ति का है, दिल्ली सब क्या है, व्यक्ति है, सब आपको स्थान को दिखा रहा है। आगे देखिए, अब आ गया, यह पांच प्रकार के होती है। अब पूछेगा क्या पांच प्रकार के होती है, तो संज्ञा पांच प्रकार के होती है। अब क्या क्या होता है, पांचों का नाम, पांचों का नाम याद रहना चाहिए। पांचों का नाम क्या है, याद रहना चाहिए। आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में हम पढ़ा देते हैं कि आपको दिक्कत नहीं होगा। आप देखिएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, इंग्लिश में कहते हैं प्रॉपर नाउन। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है, प्रॉपर नाउन। दो में है क्या, जातिवाचक संज्ञा, किसको क्या है, कॉमन नाउन। तीन में है समूहवाचक संज्ञा, कलेक्टिव नाउन। चार में द्रव्यवाचक संज्ञा, मटेरियल नाउन। भाववाचक संज्ञा, अब्स्ट्रैक्ट नाउन। और पांचों का नाम याद करा देते हैं, क्या क्या है बोल दीजिएगा एक बार अपने साथ बोलिए क्या क्या लिखा हुआ है। देखिए सोझे लिखा हुआ है, व्यक्तिवाचक संज्ञा प्रॉपर नाउन, जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन, उसके बाद क्या है समूहवाचक संज्ञा कलेक्टिव नाउन, उसके बाद क्या है द्रव्यवाचक संज्ञा मटेरियल नाउन, और भाववाचक संज्ञा एब्स्ट्रैक्ट नाउन। पांचों नाम याद रहना चाहिए। अब पांचों के डिफिनीशन अभी साथ में, पांचों के एग्जाम्पल साथ में। देखिए आगे, जातिवाचक संज्ञा क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा यानी प्रॉपर नाउन। अब देखिएगा क्या होगा, जिस शब्द से किसी प्राणी या वस्तु की समस्त जाति का बोध हो होता है उस उन शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब कहिएगा सर कैसे बताइए, तो घोड़ा, तो घोड़ा से ये हो रहा है कि घोड़ा क्या है, ब्राउन है, घोड़ा क्या है, ब्लैक है, घोड़ा घोड़ा क्या है, चितकाबर है। तो इसका मतलब क्या है, घोड़ा का मतलब कहने के मतलब हुआ, घोड़ा के कहने के मतलब हुआ, घोड़ा कहने के मतलब हुआ, इसे घोड़ा क्या उजला काला पूरे के बोध हो रहा है, उजला घोड़ा का भी बोध हो रहा है, काला घोड़ा का भी बोध हो रहा है, ब्राउन भूरा का भी बोध हो रहा है, सभी घोड़ा का बोध हो रहा है। इसका मतलब है कि एक जाति समूह का बोध हो रहा है ना, पूरे जाति को कर। घोड़ा कहने का मतलब क्या हुआ, उजला काला भूरा सब टाइप के घोड़ा के बोध हो गया, तो पूरे जाति समूह का बोध हो गया। ठीक, अब आगे देखिए, फूल, फूल कहने के मतलब क्या हुआ, फूल हम बोल दिए तो क्या है, एक जाति विशेष का नाम बता रहे हैं। फूल में हो जाएगा गेंदा का फूल हो जाएगा, कमल का फूल हो जाएगा, गुलाब का फूल हो जाएगा, चमेली का फूल हो जाएगा। तो क्या हुआ, फूल कहने के मतलब हुआ पूरे जाति भर का बोध करा दिए, पूरे जाति भर का बोध करा दिए, इससे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। और फूल में अनेक प्रकार के फूल है, समझ में आ रहा है ना। तो एक पूरे समूह का जब बोध करा देगा, पूरे जाति का बोध करा देगा, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब क्या है, मनुष्य, पूरे मनुष्य का बोध हो गया, लड़का लड़की, बूढ़ा नौजवान, औरत, क्या हुआ, अब उसमें कोई काली, काला औरत, काली सुंदरता, मतलब क्या होता है, सुंदर औरत, इसके कहने के सेंस क्या हुआ, मनुष्य जाति में सभी का बोध करा रहा है, तो क्या हो गया, आपको जातिवाचक हो गया। वृक्ष, वृक्ष कहने का मतलब क्या हुआ, आम का वृक्ष हुआ, पीपल का वृक्ष हुआ, केला का वृक्ष हुआ, और क्या, कटहल का वृक्ष हुआ। तो क्या है, वृक्ष कहने का मतलब है पूरे एक समूह का बोध करा रहा है, तो क्या हो जाएगा, पूरे समूह का बोध कराएगा तो जातिवाचक हो गया। क्या होगा, जाति, पूरे जाति का बोध करा रहा है। समझ में आ गया, एकदम कंफर्म आ गया। देख लीजिए सबका फोटो भी है, देखिए पूरे व्यक्ति का समूह का हो रहा है, कोई काला है, कोई गोरी है, क्या है सबका। देखिए पेड़ है, कोई बारह पेड़, फूल का है, अनेक प्रकार के फूल है, एकदम एग्जाम्पल के साथ, फोटो के साथ, फोटो के साथ आपका है एग्जाम्पल। आगे देखिए, अब है व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक, अब व्यक्तिवाचक है। अब देखिए करा है, जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु के नाम का बोध हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा। कोई विशेष का, जयपुर, जयपुर का विशेष है। जयपुर कहने का मतलब ना नहीं ना है कि दूसरा जयपुर, एक ही जयपुर है, कहाँ है? राजस्थान में है, समझ आ रहा है ना, राजस्थान में है जयपुर, तो उसी का बोध है कि एकदम विशेष व्यक्ति का नाम रहा है। जैसे मेरा नाम है किरेंद्र सर, Pankaj sir, एक विशेष व्यक्ति का नाम आ रहा है ना। अब दिल्ली, दिल्ली कहने के सेंस क्या हुआ, एक राजधानी का बोध हो रहा है ना, भारत की राजधानी दिल्ली, तो इसका कहने का मतलब हुआ एक खास व्यक्ति का नाम, एक खास जगह का नाम, एक खास स्थान का नाम आ रहा है, तो क्या हो गया, व्यक्तिवाचक आ गया। भारत खास देश का नाम आ रहा है, इस थोड़ा एक भारत कह दिए तो क्या गो भारत है, ऐसा तो नहीं है, भारत एक ही है। रामायण, रामायण क्या है देखते हैं, रामायण क्या है, तो इसके कहने के सेंस हुआ एक ही है जो खास नाम हो, या लिख दिया है व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु के नामों का बोध हो, उसे क्या है व्यक्तिवाचक संज्ञा। अमेरिका, अमेरिका क्या खास देश का नाम आ रहा है, इसका कहने के सेंस क्या हुआ कि एक विशेष देश है, ये विशेष स्थान है, विशेष जगह है, इसलिए व्यक्तिवाचक कह रहे हैं। आगे देखिए, राम श्याम अफ्रीका, राम श्याम कहने का मतलब राम किस किसी व्यक्ति का खास नाम है, उसी का बोध हो रहा है, इसका मतलब क्या है व्यक्तिवाचक संज्ञा है। कोई दिक्कत है? मेरे बात को समझिए, सुनिए, आपको पूरा दिमाग में ऐड हो जाएगा। आगे देखिए, चल रहा है ना टाइम, ठीक है। आगे देखिए, अब भाववाचक संज्ञा, भाव एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अब देखिएगा, भाववाचक संज्ञा जिस संज्ञा शब्दों से किसी गुण, दोष, भाव अथवा दशा का बोध होता है, बोध होता है, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि बचपन, जवानी, बुढ़ापा, भाला, महता, सुंदरता, मधुरता, सत्य, कोमलता, ये सब क्या हो गया, ये सब भाव का बोध होता है ना। कहते हैं बुढ़ापा, आपका बुढ़ापा क्या भाव एक हो रहा है, अच्छाई बुराई, अच्छाई बुराई, क्या भाव का एक गुण दिखाता है, एक गुण को दिखाता है, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। अब देखिए कैसे, ठीक है सर एग्जाम्पल तो बोले हैं आप। बचपन क्या, बचपन, बचपना, बचपन क्या है, भाव व्यक्त होता है कि छोटापन एक बचपना है। जवानी, बुढ़ापा, भलाई, भला लिखा है, भलाई यहां होना चाहिए, भलाई, सुंदरता, ये सब क्या है? एक क्या है? एक भाव को व्यक्त कर रहा है, इसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे देखिए, पहचान है ना कहाँ के हैं? पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तान के हैं। इनको क्या कहिएगा आप? कोमलता कहिएगा या सुंदरता कहिएगा या जवानी कहिएगा? आप क्या कर सकते हैं? इनमें सभी गुण उप, उपलब्ध है, सभी गुण क्या है? मिलता है, इसलिए इनको क्या करेंगे? ये जवान भी है, सुंदर भी है और कोमल भी है। समझ में आ गया? अब भाव समझ में आ गया होगा, अब समझ में आ गया होगा, फोटो देखे होंगे भाव से समझ में आपको आ गया होगा। आगे देखिए, अब कैसा और कुछ एग्जाम्पल सर दे दीजिए, दे देते हैं, क्या होता है, या लिख भी देते हैं, लिख देते हैं अच्छाई, के कैसे और चीज नहीं लिखे, अच्छाई हो गया, ये क्या भाववाचक संज्ञा है। बुराई, बुराई, ये भी क्या भाववाचक संज्ञा है। जितना एग्जाम्पल पेश करे हैं, एग्जाम्पल ही आप बढ़िया से देख लीजिएगा, आपको क्या होगा कि आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इस पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी लाएंगे हम, ठीक, इसलिए इस पूरे video के देखिएगा कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको दिक्कत नहीं होगा। ठीक, आगे देखिए, समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक कलेक्टिव नाउन। अब देखिएगा, जब किसी संज्ञा शब्द से व्यक्ति या वस्तु के समूह का बोध होता है तब उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे परिवार, कक्षा, सेना, भीड़, पुलिस आदि। इस सबसे क्या हुआ है? एक समूह का बोध हो रहा है। जैसे गुच्छा हो गया, गुच्छा कहने का अंगूर का गुच्छा आता है, दर्जन बोल देते हैं, कक्षा, सेना, भीड़, पुलिस, क्लासरूम बोल देते हैं। ये सब क्या हुआ? समूह का बोध होता है। परिवार, परिवार कहने के मतलब क्या हुआ? कहिए कैसे? तो परिवार में क्या समूह होता है, जैसे में दादा, दादी, माता, पिता, चाचा, चाची, भाई, बहन, बहुत सारे लोग रहते हैं, तो इसको क्या होगा? परिवार कहते हैं। तो क्या एक समूह में रहते हैं ना, तो उसको क्या कहेंगे? समूहवाचक संज्ञा कहेंगे। क्या कहेंगे? समूहवाचक संज्ञा कहेंगे। सर कहिए कक्षा में, तो कक्षा में क्या होता है? लड़का लड़की सब विद्यार्थी रहता है, एक समूह में रहते हैं, तो क्या हो गया? ये पूरे समूह का बोध हो रहा है, तो उसे क्या कहेंगे? समूहवाचक संज्ञा कहेंगे। कोई दिक्कत होगा तो बोलिएगा। सेना, सेना में क्या एक सेना, सेना में बहुत सारे रहता है, एक बार चलता है, तो क्या होगा? समूह में रहता है, एकदम गुच्छा बोले हैं। ऐसा अंगूर देखे हैं, कोई कहता है अंगूर, अंगूर का गुच्छा कहा जाता है, तो गुच्छा में क्या बहुत सारा अंगूर होता है। अब समझ में आया, कंफर्म आ जाएगा। आगे देखिए, अब है द्रव्यवाचक संज्ञा, मटेरियल नाउन। अब देखिएगा, जब किसी संज्ञा शब्द से किसी द्रव्य का बोध होता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे पानी, सोना, तेल, घी, दाल। अब देखिए और कुछ हम जोड़ देते हैं, बता देते हैं आपको क्या इसमें आ जाएगा। धातु, अधातु, धातु, अधातु। इसमें एक और जोड़ देते हैं, शब्दों में किसी द्रव्य का बोध होता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। तो एक और शब्द है क्या है, इसे मापा, इसे मापा तौला, मापा तौला जाता है, इसे मापा तौला जाता है। और क्या होता है, इसे गिना नहीं जा सकता है, इसे गिना किसको, द्रव्यवाचक संज्ञा को, इसे, इसे गिन, इसे गिन नहीं, इसे गिन नहीं सकते हैं, इसे गिन नहीं सकते हैं। अब समझिएगा द्रव्यवाचक संज्ञा में क्या, जब किसी संज्ञा शब्द से किसी द्रव्य का बोध होता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। इसमें धातु अधातु क्या हो जाएगा, सोना चांदी सब आ जाएगा इसमें। इसे मापा या तोला जाता है, इसे माप तोल सकते हैं, इसे गिना नहीं, गिन के नहीं दे, दे सकते हैं, गिना नहीं जा सकता है। और सारा एग्जाम्पल में है, जैसे क्या हो गया, पानी, पानी को आप क्या गिन सकते हैं, इसको माप दे लीटर में मिलता है। लोहा को क्या होता है, केजी में देते हैं। तेल को क्या होता है, लीटर में लेते हैं। घी को क्या केजी में लेते हैं। दाल को क्या होते हैं, केजी में लेते हैं। आटा हो गया, आटा, चावल, चावल, इस सबको गिन सकते हैं तो नहीं गिन सकते हैं, तो इसमें हम जोड़ दिए हैं द्रव्यवाचक संज्ञा, जिसे गिन नहीं सकते हैं, इसे मापा तोला जाता है, उसे क्या कहेंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा कहेंगे। अब कोई दिक्कत है? नहीं होगा। पूरे क्लास में एकदम क्या है, डायरेक्ट खोपड़ी में बोले हैं तो खोपड़ी में आपको क्या है, रख देंगे। आगे देखिए, चलिए इतना ही है। क्लास में डेली आप लोग प्रेजेंट होइए, क्लास में रेगुलर रहिए, आप video को पूरा देखिए। इस video को पूरा देखिएगा तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जब हम कराएंगे उसमें आपको क्या है, बहुत फायदा होगा। इसलिए डेली क्लास में आइए। चलिए आगे के video कल आएगा, आप लोग पूरे video के देखिए, ठीक है।